मलेर कोटला में शेहर की अलगलग धार्मिक और समाई सिवी संस्थाएं और मुस्लिम समाज ने मिलकर आज मलेर कोटला मुकमल बंद रखा शेहर के सभी कारोबार दुकाने और बजार सुनसार नजरा रहे थे और जुमे की नमाज अदा कर सारा मुस्लिम समुदाए सुरहंदी गेट पर पहुँच गया शांती से परदर्शन चल रहा था मुस्लिम समुदाए के मुफ्ती साहिब ने दुआ करवा कर कारेकरम को शुरू किया और इसके बाद पंजाब सरकार की तरफ से कैबिनेट मंत्री मैडम रजिया सुल्ताना भी मंच पर पहुँच गए जिनका समुदाए के कुछ लोगों ने विरोध भी किया मुफ्ती साहिब की बैठक में ये फैंसला लिया गया था कि इस कारेकरम में कोई भी राइनेतिक व्यक्ती नहीं शामिल होगा जैसे ही मैडम रजिया सुल्ताना ने मुस्लिम समुदाए के परदर्शन को संबोधित किया और वे इसके बाद स्टेज से चली गई और गुसे में आएक कुछ मुस्लिम समुदाए के लोगों ने निरेंद्र मोदी के खिलाफ जमकर नारिबाजी की और मेडम रजिया सुल्ताना के वहां पहुंचने का इतरास भी जताया कुल मिलाकर मुस्लिम समुदाए का परदर्शन जो नागरिकता बिल को लेकर किया गया है काम्याब रहा इसमों के शेहर के सभी कारोबार बंद रहे आजार टीवी नियूज के लिए मले कोटला से मुहमत काजम के साथ शाहिद जुबैरी की रिपोर्ट काफी लाही सेगी और फिर भी यहीं पीस्फल रहा आज ये थे जो मलेर कोटला देंदर बंद रा प्रोशेस्ट किता गया है इस बिल्दी मुखालफत किती गई है कि इसनों कनून ना बनाया जा सके यो के एक जड़ा कनून है लोकार मुसलम आनले की बहुत काटगेंटि जिरी सरकार है है एक आतकी सरकार है इसनों बहुत किता जा जा रहे है कि तांके इसनों कनूनदा रुपना दिटा जड़ता जा जाए कैसे समुध्धे नो लेगे हो याज है सर जड़ा कम्यूनिटी वैंटमेंट बिल जड़ा लोकसभा विच और राजसभा दे जड़ा पास किता गया है उस मुद्दे नो लागे जड़ा मुसलमाना विच पूरे देश दी कटिंती देज़ा डर्दा महाल पाया जा रहे आपनों एक मुसलमान विच पूर लग रख्या गया क्योंकि बाकी जड़ियां कम्यूनिटीज ने ओनानों सिटीजन्शिप देन दे लिए अलाओ किता गया कि अगर कितों भी आ रहे है नहीं पहला ही कि जड़े चलाओ है कि इन सब्सक्राइए विच पर लिए को युद्दे करें लोग जड़ियां सब्सक्राइए अगर तो आ रहें है ने तुन और फिजिजन्शिप देशा एंगा एक एक अपील करूंगा है जो बिल आया है उसके तहत पिछे कहां बाप दादाएं उनके दादाएं का कहां से सबूत लोग लाएंगे कि इसमें को पस नहीं भी है तो इसलिए इस बिलकु हम कंडम करते हैं और हम लोग हमारी पार्टी स्प्रीम कोट में भी इसके खिलाफ जाएगी अगर एक मजब के साथ बितकरा होगा तो हमारा मुल्क जो है वो एक साथ अमान आमान से नहीं रह पाएगा ये मुल्क को तोड़ने वाली बाते कर रहे हैं मुल्क को खराब करने वाली बाते कर रहे हैं हम लोग अमन आमान चाहते हैं अमन आमान से इस मुल्क में रहना चाहते हैं हमारा इस मुल्क में रहने का हक है और वो हम लोग इंशालला ताला अपना हक लेके रहेंगे और आज जो प्रोग्राम यहाँ पर हुआ एरा दिसम्बर 2019 बाद नमाज जुमा पूरे शहर के अंदर यहाँ पर बंद रखा गया इसमें सबसे बड़ी दो चीज़े हैं कि भाईचारे ने हिंदू, मुसल्मान, सिक सब इसमें शरीक रहे और बड़ी तादाद में नौजमानों ने हिस्सा लिया, उनका अपने गम और गुस्टा के इजहार भी कर रहे थे और इसे के साथ पुलिसी बात है हुई कि प्रोग्राम डिस्टर्ब हुआ सियासी रस्टा कसी के बिना पर मैं समझता हूँ कि इसका बहुत जल्द ही इसाला भी किया जाएगा और दुबारा हम फिर इस शहर के अंदर दुबारा इहतिजाज भी करेंगे और प्रोग्राम भी करेंगे कि इसमें कोई भी सियासी आदमी स्टेज पर नहीं जाएगा अभे नहीं सुनगा रहा है कि यह क्यों आई है और कैसे पहुंच गए लोगों इसको बहुत दीक बुरा समझा है क्यों से सियासी लेता पहुंचे माँदे हैं? हमारी इस शहर के जो हमेले साहिबा है कांग्रेस की यहां पर ममेंदरी करती है मेडम रजिया सुल्ताना साहिबा तो फिर वाप बहुत चले आए था? मैं तो पर्गरामी डिस्टर्प हो गया तो सब लोग चलेगे हैं मैं भी चला गया था उस पर उनके आने पे लोगों ने हित्जाज किया कि जो उसुल के खिलाफ हो और जहर बात है पूरा जलसा खिल गया मुन्तशिर हो गया लेकिन प्रोग्राम खराब होने के साथ इस पर बहुत बड़ी बात की जा सकती है पूरे शहर के अंदर तकरीबन बंद था और सब लोग बड़ी होसल एक साथ शर्कत किया मैं आवान के जजबात को सलाम करता हूँ और यहां के भायचारों को बड़ी ही मुहबत की निगाह से देखता हूँ किसे में हिंदू, मुसल्मान, सिख सब होने अपने अपनी दुकानों को बंद किया और एक आवास पर एकठा हुए